इंद्री नगरपालिका में हाउस की मीटिंग नगरपालिका चेरपरसन शिवानी गोयल के अध्यक्षता में हुई इस मीटिंग में राजी मंत्री करंदेव कामबोज ने बतर मुख्यतीती के रूप में शिर्कत की इस मीटिंग में सभी वार्ड के 13 पार्शदों के साथ मीटिंग हुई एक वार्ड तीन का पार्शद मीटिंग में हाजर नहीं हुआ मेटिंग में 19 एजेंडे सर्व समती से मत्री करंदेव कामबो जो चेर परसन शिवान ही गोयल वा सभी पाईशुदों की मौजूद्गी में पास हुए शहर में पुरानी लाइटों की जगा LED लगाई जाएगी शहर को हरा भरा बनाने के लिए पेड़ लगाई जाएगे जो पुराने कारे रुके हैं उनको जल्द पूरा खरवाया जाएगा सभी वार्डों में कुड़ादान दखवाया जाएगा एक JCB नई खरीदी जाएगी और नगरपालिका द्वारा बनाया जा रहे कॉम्प्लेक्स में दुकानों को बोली पर दिया जाएगा सभी वार्डों में एक एक सफाई करमचारी और लगाया जाएगा ऐसे और कई जन्डे हैं जिनको जल्द पूरा खरवाया जाएगा राज्यमंद्री करंदीव कामबूज निकाहा कि नगरपालिका के जितने भी कारें हैं पेंडिंग पड़े हुए हैं उन पर भी विचार किया गया सबी वड़ो में एक पर्साती सीजन को ध्यान में रखते हुए नालो की सफाई करवाई चाहेगी एक नई जेसी भी का परस्ताव भी जारी किया गया मंत्री करंदेव कांबोजनी वीरवार को नगरपालिका में हुई हाँ उसकी मीटिंग में बत्तोर मुक्यातिती के रूप में शिर्कत की इंद्री नगरपालिका की विकास कारियों को लेकर के एक आम बैठक हुई है जिसमें सभी 13 वार्डों से हमारे चुने हुए एमसी वह सामिल हुए है और हमारी जो नगरपालका की चेर परिशन है शिवानी गोहल जी उनकी अध्यक्स्ता में आज ये मिटिंग हुई है नगरपालका के इंदर जितने भी डुवल्मेंट के काम पेंडिंग है उनक पर विचार हुआ है और क्योंकि ये बरसात का समय है तो एक नई JCP ख्रिदिने का व्याज जो है ना हूस ने परस्ताव पास किया कि एक नई JCP भी नगरपालका के लिए ख्रीदी जाए और उसके साथ सा स्वस्ता बनाई रखेने के लिए जो है भी उसमें भी एक परस्ताव पास किया गया कि एक तो सभी वार्डों में एक एक जो स्पाई कर्मिचारी है उसको बढ़ाया जाए दूसरा सभी गरों में डेस्ट बिन पुचाया जाए ताकि सभी लोग अपना कुडा करकर जो है ना वो उस डेस्ट बिन में डाले और जो ही कुलेक्शन करने कुडा कुलेक्ट करने के के लिए जो वहाँ नाए वो सारा उसमें डाल करके अपने सहर को साथ सुतर रखे तो इस पर विचार किया गया है सहर के इंदर रोशनी की वहसता ठीक परकार से हो तो हमारी जो लाइटे थी वो परानी लाइटे लगे हुए हैं उनको बदल लगर के LED लाइटे क्योंकि उसमे आज 20 अजेंडे थे उसमें एक अजेंडा तो पिछली मिटिंग का जो कारवई थी उसको अनुमदन करना था बाकी 19 अजेंडे जानों काम से सुमन दिते हमारा नगरपालका का जो एनों कैमपस भी वो भी बन करके त्यार हो गया कुछ नगरपालका की उसमें दुकाने भी तो उनको भी लीज पर देने के लिए उसके भी कुछ पैरामिटर तैक किये गए कि उनमें नीचे के जो ग्राउंड फ्लोर की दुकाने हैं उनके लिए स्कोर्टी थोड़ा ज्यादा रखी गई है जो उपर की बिल्दिंग है उसके लिए थोड़ी कम की गई है क्योंकि तर जो है न ओफिस बनाना लोग ज्यादा पसंद करते हैं इसलिए उनका करया उनकी जो श्कोर्टी थी वो कम रखी गई है तो यह सारी इस परकार से आज डूइलमेंट के काम को ले करके और कई और परकार के भी योजनाई जो हरा बरा करने के लिए सहर में ज्यादा प्ला करके उसमें हरे बरे पेड़ लगा दें इसके पर भी विचार हुआ है और भी कहीं तरह के जो डूइलमेंट के काम ते कहीं गलियों की बात थी कहीं पारक की बात है तो यह सारी जो है न इन पर विचार हुआ और बड़ा मैं समझता हूं कि आज बड़ी यह मेटिंग इस परकार से आज इस हाउस की मेटिंग सभी एमसेओं आप अपनी बात रखे तो उस पर विचार करके और इन सारे कामों को जो आना गती देने के लिए आज यह मेटिंग रखे गया एक पारसद नहीं थे बाकी सभी पारसद जो आना मोझूद थे एक पारसद बाहर घूमन के लिए तया या रहा है यह निकिस से इनके विदयाइक कहीं विदयाएक तो मेरे वी दूभिदयक संपरक में हैं हरो रोज संपरक कर रहे हैं तो तो जो पहां तो बगधर मचिविए उसारे कि सारे लोग जलनना इना लोके पार्टी छोड़ करके जेजीबी के भी कई लोग हैं जो पार्टी शोड़ करके भारत्य जंता पार्टी में सामिल होना चाहते हैं और भारत्य जनता पार्टी ने भी विचार कर रही है कि इतने लोगों को सामिल करना क्या पैदे बंद रहेगा या नहीं रहेगा उस पर पार्टी भी विचार कर रहे हैं किस तरह से अच्छे लोगों के लिए तो दरवाजे खुले हैं लेकिन फिर भी उसमें थोड़ा चोक् कोई नेता अपने आपको समझता तो उसके भी अगर वो भी कहता है उसको भी टिकट की कोई गरंटी नहीं होती भारतिय जनता पारटी में तो सब कारिय करता है और काम करने वाले कारिय करता जो काम करता उसी की कदर होती है उसी के आदार पर जाने भारतिय जनता पारटी का सि अब देख रहे होंगे, हार रोज कोई ना कोई विदायक, हफ्ते में दस दिन में कोई ना कोई विदायक स्यामिल हो रहा है। अभी 4-5 मेले थे हुमारे जो इनलों के अमेले थे, उभारतिय जिनत परट उन्हें ने स्यामिल होने की घोशना करी दिये, मुखे मंत्री जिन हमारे आदिने परदेश सदक सुबास बराला जिने उनकी जोएना उनों से आमिल करने का काम उन्हें किया है।